हेलो फ्रेंज कैसी हो आप आज हम बनाएंगे नए डिजाइन का टोर्मेंट जिससे बनाने के लिए फ्रेंड हमने तीन कलर की बूर लिया है यह पहलिए बना जाएं है कि अधि अधि के लिया है एक इसमें क्वे कलर ले सकते हो जो आपको पर संभर और नौ नंबर की फ्रेंड मेंने शलाइड़ी है आप से पुराने साजी पुराने रूपटे से भी बना सकते ओग़िक्व झालए्स, इस मूल हम निगा, देज हला हुँ, तो यो दे विल को पीज़ा हम 64 पन्दे में में दावाथ। यह चार झाल zdrow चार झालू बाथ। बाज 6 तो मैं इसमें 14 फंदे डाल लेती हूं तो देखो फ्रैंड हमने इसमें 14 फंदे डाली हैं अगर आप इससे बड़ा बनाना चाहते हो तो अपने हिसाव से फंदे डाले जितना बड़ा आपको चाहिए तो यहीं से हम बनाना च्राइड करेंगे आप इसमें कोई भी कलर ले सकते हो मैं इसे सिंगल गूल से बता रही हूं आप इसमें डवल गूल से भी अगर पतली गूल है तो आप डवल कर ले इसमें मेरी मोटी गूल है तो मैं इसे सिंगल गूल से तो मैंने दो फंदे यहीं छोड़ देने हैं बिना बुने यहीं से हम करेंगे पूल को पीछे करेंगे और लास्ट वाले फंदे को सीड़ा बनाएंगे अब हम फिर से उल्टी सलाई पे आ चुके हैं पैड़े फंदे को सिलिप करेंगे फिर से दो फंदे छोड़ेंगे पैली सलाई पे दो छोड़े दे दूसरी पे तो यह दे को दो फंदे छोड़कर यहीं से बिना बुने और यहीं से हम पगड़ लएगे प्लाश्ट के फंदे को सीधा बनाएंगे यहीं हमारी तीसरी सलाई है दो दो करते हुए हमने सारे फंदे छोड़ देने हैं यह देखो फिर से दो फंदे छोड़ेंगे और यहीं से हम पगड़ लेगे तो हमने छे फंदे छोड़ दी है तीसरी सलाई है और सीधी सलाई तो हमने जिस तरह से यह देखो सीधा सीधा बनाएंगे लाश्ट वाले फंदे को सीधा बनाएंगे फूर पीछे करते हुए इसी देर हम यहां तक सारे फंदे छोड़ देती हूं यह देखो पहले फंदे को स्लिप करेंगे यह देखो दो-दो करते हुए हमने सारे फंदे छोड़ दिया यहीं से हम पलट लेंगे यहीं से पलटके सीधी खंदे यहीं को यह देखो अब हम हम तो हमने सारे फंदे छोड़ दिये हैं दो-दो करते हैं एक बार छुटे हुए खंदों को पूरी सलाई को जे लेको उल्टी सलाई तो हम बना दिये हैं अब पलट लेंगे सीरी साइट से भी इसी तरह हम बनाएंगे पूरी सलाई को अब हम बनाएंगे इसे हमारी देखो एक दम फिनिशिंग आएगी और फली बनके आएगी अब हम जिस तरह हमने दो दो करते हुए सारे फंदे छोड़े दे फिर से हम यही रिफीट करेंगे इसको स्पाहिए करेंगे इसे हमने यही दो फंदे फिर से छोड़ेंगे एक फिर से हम दो फंदे छोड़ेंगे इस पूरी सलाई को सीधा सीधा बना देखो सीधी सलाई हम बना लिए हैं अब फिर वीझे हैं थे दिए दोफंदे छोड़ेगे शौदः लिए हमने चौदः फंदे छोड़ देने हैं इस तरह से पहले आपको बताय था सेम उसी तरह हम फिर से रिफीट कर रहे हैं दो फंदे फिर से छोड़ देंगे और यहीं से हम पड़केंगे तो इसी तरह हम दो दो करते हुए सारे फंदे छोड़ देते हैं आगे तक बना लाते हैं फिर आपको आगे दिखाएंगे तो देखो फ्रेंड हमने देखो इस तरह ऐसे बना दी है तो मैंने कितनी बार ये बनाया है इस तरह ऐसे दो दो फंदे छोड़ते हुए एक दो तीन चार पान पांच बार इसी तरह बनाते हुए दो दो फंदे छोड़े हैं हमने और ये देखो इस तरह ऐसे बनाया है अब हम हम आगे की फंदे उठा लेते हैं चौदे फंदे तो हमारे सलाई के उपर है चौदे और उठाएंगे आगे के एक दो तीन चार पाच छे साथ साथ आट नुँ दस ग्यारा बारा तहरा तहरा चौदा 14 फंदे हमने उठा दिया और 14 हमारे इधर है तो यह हमारे 28 फंदे हो चुके हैं पूरी सलाई पर हमारे 28 फंदे हैं अब अब एक क्रो हम इसी कर इसी तरह बनाते हैं पहले फंदे को सलिप करेंगे इदे को इदे को इदे को अब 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 गुर्ट को पीछे करेंगे इसको सीधा बना लेए अब सीधी सलाई तो हम बना लिये हैं अब उल्टी सलाई को भी हम इसी तरह हैं यह देखो बनाने के बाद अब यही से उल्टी सलाई पर अपना अब ग्रीन कलर को लगाना है अब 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 यह देखो लाश्ट के फंदी को सीद़ बना लिए सीदी से लाई को यह देखो सीद़ सीद़ बनाएंगे पुरी सलाई को इसी तरह बना लेते हैं यह देखो सीदी सलाई बना लिए फिर से हम उल्टी सलाई पर आ चुके हैं तो अब हम फिर से अपने इस उल को आके लेंगे और पिंक कलर की वुल से फिर से बना लिए इसी तरह बना लेते हैं वुल को पीछे करके एसवंदे को सीद़ बनाएंगे तो उल्टी सलाई हम बना लिए हैं अब सीधी सलाई को भी हमने पुरी को सीद़ सीद़ बनाएंगे कुछ नहीं करना है जो देखो तो पुरी सलाई इसी तरह बना लेते हैं यह देखो सीधी सलाई भी बना लिए हैं अब हम अपना गरीन कलर से परेको गरीन कलर लगाएंगे उल्टी सलाई से यह देखो यह देखो यह सीधी क्रै मिजलीBook परे आचुके हैं अब हमने लिए रहान तो सीधी सलाई परे आ चूके हैं तो हमने यहां से दोनो इसे एक एक फंदा घठाए एक फंदा इधर से घटाएंगे और एक फंदा इधर से दोनों साइड से एक एक फंदा घटाती जाना है सीधी सलाई पे घटाएंगे इसी तरह हम दोनों साइड से एक फंदा घटाते जाएगे फिर से हम उल्टी सलाई बना लिए हैं सीवी सलाई पर हैं फिर से हम एक फंदा गटाएंगे दो फंदा गटा दिया है यह देखो एक एक करते हुए हम एक फंदा गटाते जा रहा है यह देखो दो फंदे एक साथ लेंगे एक फंदा हमारा खट जाएगा इसी तरह हम गटाते हुए एक फंदे तक गटा लेते हैं तब आपको दिखाएंगे तो देखो फ्रेंड मैंने यह देखो छे कली बनाई है एक तो तीन चार पाँ छे यह देखो छे कली बनाने के बाद अब हम इसको जॉइंट करेंगे इस तरह ऐसे यह देखो इस तरह से हम इसकी सलाई करेंगे यह देखो यहां से अ में दो कलियों को जोड़ दिया है यहां पर नौट लगा देगी इसी तरह सारी कलियों को जोड़ीगे असे तो देखो फ्रैंट हमनें इसकी सलाई कर लिया है और एक में इसे टेंड में फ्लोवर बनाया है जो मैं इसमें जोइट कर Penis इस तरह ऐसे तो देखो फ्रेंड ये डॉर्मेट बनके कम्प्लीट है तो फ्रेंड आपको ये डॉर्मेट कैसा लगा प्लीज कमंट करके जरूर बताएं और मेरे चैनल को सस्क्राइब करें लाइक करें शेर करें अपने दोस्तों के साथ